Hello everyone, welcome to the Good Morning Electrical, a one-stop solution for GATE ESE and PSUs. Today we are going to solve questions based on chain rule. As you know everybody, हमारा जो प्रीवियस लेक्चर था उस लेक्चर में हमने chain rule का कंसेप्ट बहुत ही बेसिक से एडवांस लेवल तक समझा और उस पर बेस्ड कुछ एग्जांपल्स प्रैक्टिस किए, है ना। अब हमारा जो ये लेक्चर होने वाला है, टुडे का जो हमारा लेक्चर होने वाला है, उस लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं, chain rule पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं, है ना। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर टू। ये क्वेश्चन नंबर टू जो है वो गेट 2017 का क्या है, PYQ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ना। ये जो क्वेश्चन है गेट 2017 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, है ना। तो मैं एक बार इस क्वेश्चन को पढ़ देता हूँ। देखो question number two, seven machines take seven minutes to make seven identical toys at the same rate. How many minutes would it take for hundred machines to make hundred toys? Option A one minute, option B seven minute, option C hundred minutes, option C one thousand minutes. तो आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मिलते हैं पूरे one minute. Your time start right now. Times up, times up, times up, है ना। अब देखो, अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। जैसा कि मैंने जो हमारा क्या बोलते प्रीवियस लेक्चर था, तो उसमें मैंने जो आपको क्वेश्चन सॉल्व कराया था जो भी कराया था क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन, तो उस क्वेश्चन में आपने एक चीज़ देखा होगा कि मैंने सारे क्वेश्चन को तीन मेथड से सॉल्व कराया था और उसके साथ साथ कॉमन सेंस के थ्रू भी उन क्वेश्चन को हम सॉल्व करते थे, कर सकते थे ना। इस क्वेश्चन में भी सेम पॉसिबिलिटी है, लेकिन मैं क्या काम करूंगा, देखो अपन chain rule पढ़ रहे हैं तो इस क्वेश्चन को मैं chain rule पे, मतलब chain rule का यूज करके आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व कर कराऊंगा, है ना। और उसके बाद मैंने जितनी भी आपको पॉसिबिलिटी, फर्स्ट तो कॉमन सेंस के थ्रू आपको सॉल्व करना है ना। आपके लिए होमवर्क क्या रहेगा, आपके लिए होमवर्क ये है कि जो कॉमन सेंस है, मैं अभी जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूँ आपको वो सारे क्वेश्चन को पहला तो कॉमन सेंस के थ्रू सॉल्व करना है ना, उसके बाद फिर सेकंड यूनिटरी रूल को यूनिटरी रूल से सॉल्व करना है, उसके बाद फिर आपको जो मेथड बताया था ना मैं, वो वाली मेथड से सॉल्व करना है ना, और उसके बाद फिर अभी जो chain rule, तो chain rule का जो फॉर्मूला होता है, है ना, तो chain rule जब हम chain rule स्टार्ट करते हैं, chain rule के chain rule का पहले मैं फॉर्मूला लिखता हूँ, है ना, है ना। ये क्वेश्चन हम स्टार्ट कर रहे हैं, कुछ नहीं है, बस फॉर्मूले में पुट करना है chain rule में, और क्या, थोड़ा सा क्वेश्चन को समझना कि क्वेश्चन की लैंग्वेज और उसको समझ के chain rule में पुट ही करना है, और क्या। चलो अब आपको chain rule लिखवा देता हूँ। Chain rule आपको याद हुआ क्या नहीं? एम वन, मैं मैं तो प्रीवियस लेक्चर में आपको डिराइव भी कराया हूँ और बताया हूँ कैसे बेसिक्स है ना। M one T one E one, A M one means number of mans, T one means time, है ना। टाइम आपको मैं बताया हूँ प्रीवियस लेक्चर में, टाइम डे में हो सकता है, मिनट्स में होता हो सकता है, सेकंड में हो सकता है, है ना, उसके साथ साथ आवर्स में हो सकता है। ये ई, ई का मतलब होता है इफिशियंसी, है ना, ये ई का मतलब इफिशियंसी होता है, सभी का मैं फिर यहाँ पे बताते हुए जाता हूँ। ये डब्ल्यू वन का मीन्स होता है वर्क, है ना, equal to M two T two T two E two, है ना, E two upon W two. तो ये जो है ये हमारा क्या है, ये हमारा chain rule का है फॉर्मूला, है ना, ये हमारा chain rule का फॉर्मूला है, यहाँ मैं लिख दिया हूँ। और इसी फॉर्मूले को यूज करके हमें क्वेश्चन को करेंगे सॉल्व, है ना, इसी फॉर्मूले का यूज करके हम इस क्वेश्चन को करेंगे सॉल्व, है ना, ये हो गया, है ना। तो अब इसका यूज करते हैं, पहले तो मैं आपको क्वेश्चन पढ़कर बताता हूँ, है ना, क्वेश्चन पढ़ते हैं। और ये seven machines take seven minutes to to make seven identical toys, है ना। तो ये जो सेवन मशीन्स है ना, तो ये सेवन मशीन्स क्या है, एम वन, है ना, एम वन की वैल्यू गिवन है, सेवन मिनट्स ये टी जो टाइम है वो दिया गया है ना। और जो इफिशियंसी की बात करें तो इफिशियंसी दोनों की सेम इफिशियंसी है ना, तो ये E one equal to E two at the same rate है ना। ये रेट मतलब होता है इफिशियंसी, है ना, रेट मतलब होता है इफिशियंसी, ये लिख दिया मैंने, रेट मीन्स ये इफिशियंसी है ना, रेट मीन्स है इफिशियंसी, ये ये लिख दिया ना, रेट मीन्स इफिशियंसी। ये जो रेट है, रेट का मीनिंग है इफिशियंसी, ये इस रेट का मीनिंग है ना, इस रेट का, रेट का मतलब होता है इफिशियंसी, ये आपको कहीं लिख दिया। तो यदि इफिशियंसी यदि सेम है तो ये देखो, ये जो यहाँ पर है ये यहाँ से यहाँ ट्रांसफर होगा और वो कैंसिल आउट हो जाएंगी दो, दोनों इफिशियंसी, है ना। तो इफिशियंसी से अपन को कोई मतलब नहीं है ना, तो वो तो वैसे भी कैंसिल आउट हो जाएंगी। At the same efficiency how many minute, how many minutes would it take for hundred machines to make hundred toys. तो यहाँ पर देखो, तो ये जो है एम टू, वो देखो हंड्रेड मशीन्स है ना, एम टू हंड्रेड मशीन्स, और जो क्या बोलते हैं Work, Work जो है हंड्रेड टॉयस, ये हंड्रेड टॉयस, और ये जो सेवन आइडेंटिकल टॉयस ये डब्ल्यू वन है ना। तो ये सब कुछ अब क्या काम कर, ऐसा बोलने से तो होगा नहीं, आपको मैं सॉल्व भी करा देता हूँ, है ना। तो क्या कैसे सॉल्व करेंगे, ये है क्या सेवन, सेवन मशीन्स, ये है ना सेवन मशीन्स इंटू टाइम है अपना सेवन मिनट्स इंटू इफिशियंसी, इफिशियंसी का ऐसा है कि E one equal to E two equal to E. तो सर आप ऐसा क्यों लिख रहे हो, क्योंकि ये देखो एट द सेम रेट है ना, सेम इफिशियंसी से, तो यहाँ पर मैं ई पुट कर देता हूँ सिंपली। वैसे नहीं भी पुट करे तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो तो ऑलरेडी कैंसिल आउट हो ही जाएगा। और Work जो है क्या सेवन आइडेंटिकल टॉयस, तो ये सेवन आइडेंटिकल टॉयस ये इक्वल टू, अब देखो एम टू, तो एम टू क्या है, ये हंड्रेड मशीन्स है ना, तो ये है अपनी, ये आ गया अपना हंड्रेड इंटू टी टू क्या है, टाइम जो है टी टू क्या है, T two is not given in this question. जब टी टू गिवन नहीं है तो क्या काम करेंगे, उसको हम मान लेते हैं एच टू, है ना, एच टू मान लिया, into efficiency E one equal to E two equal to E, है ना, ये ई टू रखते लेकिन वो दो, दोनों बराबर है तो ई रख दिया है ना यहाँ पर। अब देखो अब भैया, और Work क्या है हंड्रेड टॉइस डब्ल्यू टू। आया इतना समझ में? आई होप गाइस कि ये आज जितना भी मैं आपको समझाऊँ वो समझ में आया होगा, है ना। अब क्या करना, अब इसको सिंपल ही तो करना है। कैसे सिंपल करोगे, ये जो हंड्रेड है, ये हंड्रेड से ये हंड्रेड कैंसिल आउट हो गया, ये जो ई है, ये ई से ये ई कैंसिल आउट हो गया, है ना, ये जो ये ई है यहाँ से ट्रांसफर होकर यहाँ आ जाता हूँ, है ना, तो वो कैंसिल आउट हो गया। आया समझ में? आया कि नहीं समझ में? आई होप गाइस कि आपको समझ में आया होगा। तो ये सेवन है, ये सेवन से ये सेवन कैंसिल आउट हो गया ना, तो कितना बचा, देखो कितना बचा है एच टू, एच टू, जो एच टू है वो कितना आ गया, ये सेवन, सेवन ही बचा ना, पूरा तो कट गया है ना, तो ये हो गया सेवन मिनट्स, कैंसिल आउट हो गया पूरा, तो, तो ये आ गया हमारा आंसर। आई होप गाइस कि आपको ये समझ में आया होगा। मैं बहुत ही स्लो से बताया हूँ ना, बहुत ही स्लो बताया हूँ, कोई इसमें स्पीड से नहीं बताया हूँ, बहुत ही स्लो बताया हूँ, है ना। तो ये आपको समझ में आया होगा ये क्वेश्चन, है ना। अब चलो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं ना, चलें फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आया क्या नहीं समझ में आपको? देखो नहीं भी आया होगा ना, आप मुझे टेलीग्राम में मैसेज कर देना। अपन लोग क्या काम करेंगे, इवनिंग में डाउट क्लियरिंग सेशन रख लेंगे जूम मीटिंग ऐप के थ्रू, तो उसमें मैं समझा दूंगा आपको क्या समझ में नहीं आया। क्योंकि यार यहाँ पर जो भी है सिंपली मैंने क्या किया, क्वेश्चन पढ़ा और सिंपली ये Chain Rule का जो फॉर्मूला था वो फॉर्मूला लगा दिया, बस हो गया। और आपका क्या रहेगा, आपका इसी क्वेश्चन में होमवर्क रहेगा कि आप इसको एक तो कॉमन सेंस के थ्रू सॉल्व करोगे, है ना, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। और सेकंड इसको किसके थ्रू करोगे, यूनिटरी रूल के थ्रू सॉल्व करोगे। थर्ड इसी को करोगे जो मैं आपको मेथड बताया था, है ना, वो वाली मेथड के थ्रू करोगे। और अब मैं क्या काम करता हूँ, अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं ना, बहुत हो गया इस क्वेश्चन का डिस्कशन, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, ये आ गया हमारा question number three. Two coal loading machines each working 12 hours per day for 8 days handles 9,000 tons of coal with an efficiency of ninety, 90%, while three other coal loading machines at an efficiency of 80% set to handle 12,000 tons of coal in 6 days. Find how many hours per day each should work. तो ऑप्शन ये इसमें है, क्या है, 16 hours per day, option B 14 hours per day, option C 15 hours per day, option D none of this. तो आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मिलते हैं पूरे 1 minute. Your time is start now.
Time's up, time's up. देखो अब इसको भी किसके थ्रू करेंगे, chain rule के थ्रू, क्योंकि chain rule चल रहा है ना, और इसमें भी सेम ही आपका होमवर्क रहेगा जो मैं आपको बोला था, है ना। तो इसको भी chain rule के थ्रू ही सॉल्व करेंगे हम। तो chain rule क्या होता है, मैं हर एक क्वेश्चन में आपको chain rule लिखवाऊंगा ताकि वो आपको इजीली याद भी हो जाए, क्योंकि बार बार आप उसको देखोगे तो याद भी वो जल्दी आपको हो जाएगा, है ना। Chain rule, chain rule लिखाता हूँ क्या, M one T one E one upon W one equal to M two T two E two upon W two, है ना। ये है हमारा chain rule का फॉर्मूला। आई होप गाइस कि ये फॉर्मूला आप सभी को रिमेम्बर होगा, है ना। और नहीं भी है तो अब कर लेना भैया, और नहीं करोगे तो मैं आपको बहुत सारा इसके लिए दो तीन मेथड तो बताया हूँ ऑप्शनल, उसमें से किसी एक से सॉल्व कर लेना, है ना। तो अब इसके थ्रू, अब देखो, अब अपन लोग पढ़ते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन मैं समझाता हूँ। टू कोल मशीन्स लोडिंग, है ना, two coal machines it mean that कि एम वन की वैल्यू है टू, है ना। Each working twelve hours per day. क्या जो टी है, जो टी को हम क्या करेंगे, यहाँ पे टी का डे भी आएगा, है ना, टी का जो एच और डी दोनों आएगा। तो ये है ट्वेल्व आवर्स और डी से है एट डेज, है ना, एट डेज। तो इसको थोड़ा सा हमें यही फॉर्मूले को, क्योंकि क्वेश्चन में थोड़ा सा मॉडिफाई करके लिखना पड़ेगा, है ना। मॉडिफाई करके कैसे लिखना पड़ेगा, देखो एम वन, उसके बाद ये रहेगा एच वन डी वन, क्योंकि टाइम जो है यहाँ टाइम किस में गिवन है, एक तो ये hours twelve hours per day और डे, है ना, डे एट डेज, है ना। तो इस टाइप से उसको लिखना पड़ेगा। उसकी कुछ नहीं किया हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ मैं जो टी है, टी की वैल्यू जो है उस वैल्यू को मैं पुट किया हूँ, है ना। M two H two D two E two, है ना, अपॉन डब्ल्यू टू, है ना। समझ में आया? यही ये chain rule है ना, इसको मैं मॉडिफाई कर दिया ना थोड़ा सा, क्या टी की वैल्यू पुट रख दिया है ना। तो अब इसमें आपको एक्सप्लेन करता हूँ, है ना। टू कोल मशीन्स, तो एम वन की वैल्यू टू आ गई है ना। Each working twelve hours per day, तो एच की वैल्यू आ गई ट्वेल्व, है ना, ये ट्वेल्व जो है ये एच वन की वैल्यू। उसके बाद फिर फोर एट डेज, तो डी वन की वैल्यू एट आ गई है ना। और वो वर्क कितना कर रहे हैं, नाइन थाउजेंड टन्स, है ना, नाइन थाउजेंड टन्स। तो ये डब्ल्यू वन वर्क जो होगा नाइन थाउजेंड टन्स कोल, है ना, ये हो गया डब्ल्यू वन। अब क्या हो गया कि और विद एन इफिशियंसी, और इफिशियंसी जो है वो होगी 90%, ये E one efficiency, while three other three other coal loading machines, तो एम टू की वैल्यू होगी क्या three, three other coal loading machines at an efficiency of 80%, तो जो ई टू हो गई 80% हो गई, set to handle 12,000 tons of coal in 6 days, है ना। तो जो वर्क हो गया अपना ये डब्ल्यू टू वो ट्वेल्व ट्वेल्व थाउजेंड टन्स है ना। अब क्या हो गया, ये डी की वैल्यू आ गई क्या 6 डेज है ना। तो आई होप गाइस कि इसमें आपको मैं सब कुछ बता दिया हूँ क्या क्या है ना, सिर्फ आप पुट ही करना, find how many hours per day each should work, है ना। तो ये एच टू है ना, एच टू अननोन है, तो हमको एच टू की वैल्यू निकालना है ना। और सिंपल ही है क्वेश्चन, कुछ ऐसा कुछ है नहीं क्वेश्चन में, है ना, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। सिर्फ और सिर्फ chain rule का फॉर्मूला हमको यूज करना है और उसको हमको क्या काम करना है, ये है क्या, ये है फॉर्मूला अपना, है ना, ये chain rule का फॉर्मूला है, इसी फॉर्मूले को हमको यूज करना है ना, और इसी फॉर्मूले को यूज करके सॉल्व करना है। तो चलो पुट करते हैं जल्दी जल्दी वैल्यू, है ना। अब ऐसे थोड़ी होगा, पुट करके भी आपको बताना पड़ेगा। ये जो एम वन है ना, इस एम वन की वैल्यू देखो टू कोल लोडिंग मशीन्स, तो ये एम वन की वैल्यू 2 आ गई है ना। सिर्फ अपन को ये क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन को क्या काम करना है, क्वेश्चन को अपन को पढ़ना है, समझना है, और उसमें देखना है कि एम वन क्या है, एच वन क्या है, डी वन क्या है, ई वन क्या है, डब्ल्यू वन क्या है, एम टू क्या है, एच टू क्या है, डी टू क्या है, ई टू क्या है, डब्ल्यू टू क्या है, है ना। बस सिर्फ ये अपन को समझना है और डायरेक्ट फॉर्मूला वैल्यू पुट करना है ना, कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल है, सिर्फ और सिर्फ पुट ही करना है, उसके बाद कैलकुलेट करना है। तो एम वन की वैल्यू क्या आ गई, ये two machines, two coal loading machines into H one जो है, एच वन क्या गिवन है, ये ट्वेल्व आवर्स पर डे है ना, एच वन ट्वेल्व गिवन है ना, इंटू जो डी वन क्या given, given eight days, D one given है ये एट डेज, और इफिशियंसी जो है ना, इफिशियंसी क्या गिवन है, इफिशियंसी नाइन्टी परसेंट, तो ये एफिशिएंसी नाइन्टी परसेंट है ना। आई होप गाइस कि आपको समझ में आ रहा होगा मैं कैसे क्वेश्चन से पढ़ पढ़ कर सारी चीजें यहाँ पे पुट कर रहा हूँ। ये देखो, ये जो डब्ल्यू वन है ये नाइन थाउजेंड टन्स है ना, नाइन थाउजेंड टन्स ये डब्ल्यू वन। कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ हम क्वेश्चन में पढ़ पढ़ के इस फॉर्मूले में बस पुट कर रहे हैं, इसके बाद कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल है chain rule, है ना। आई होप गाइस कि अभी तक आपको समझ में आ गया होगा, है ना। ये देखो, ये एम टू क्या है, ये three other three other coal loading machine, तो एम टू जो मशीन की जो है नंबर, नंबर ऑफ मशीन कितनी, थ्री है, इंटू क्या है एच टू, एच टू ये देखो find how many hours per day each should work, तो जो है H H two is not given in this question है ना, तो यही तो अपन को फाइंड आउट करना है एच टू, तो ये लिख दिया मैंने H two into D two, तो कितने डेज, सिक्स डेज है ना, तो ये सिक्स डेज डी टू की वैल्यू इंटू ई टू की वैल्यू ये है एट्टी परसेंट है ना, क्वेश्चन में एट्टी परसेंट है। अब देखो डब्ल्यू टू वर्क कितना है, डब्ल्यू टू वर्क ये है ट्वेल्व थाउजेंड टन्स है ना, ट्वेल्व थाउजेंड टन्स, तो अब हम इसको सिंपल ही सिंपल कर लेते हैं ना, इसको क्या काम करते हैं, सिंपल कर लेते हैं ना। तो सिंपल हम इसको कैसे करेंगे, सबसे पहले तो देखो सिंपल, बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन। ये जो ट्रिपल जीरो है ना, ये ट्रिपल जीरो से ये ट्रिपल जीरो हो गया कैंसिल आउट, है ना। उसके बाद फिर ये जो ये ये जो है जीरो, ये जीरो से ये जीरो हो गया हमारा कैंसिल आउट, है ना। और ये जो नाइन है, इस नाइन से ये नाइन हो गया कैंसिल आउट, है ना। आया समझ में कैसे कर रहा हूँ मैं, है ना। ये तो मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ, इसको सिंपल कर रहा हूँ, है ना। तो ये इतना हो गया अपना सिंपल, है ना। ये टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, है ना, टू थ्री जा सिक्स, और ये थ्री फोर जा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, है ना, थ्री फोर जा ट्वेल्व। अब देखो सिंप, अब, अब सिंपली मैं क्या काम करता हूँ, सिंपली अब देखो यहाँ क्या कितना बचा है, दूसरा ले लेता हूँ यार, है ना, दूसरा ले लेता हूँ कलर, ये रेड कलर ले लेता हूँ जो थोड़ा अच्छा विजिबल हो, है ना। यहाँ क्या बचा है, फोर इंटू एट, है ना, फोर इंटू एट यहाँ बचा हुआ है, और इधर साइड बचा हुआ है three into H two into eight बचा हुआ है ना, और ये बचा हुआ है ट्वेल्व। तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर टू जा एट, है ना, ये टू है, और ये टू टू जा फोर। तो हमारी जो एच टू है, एच टू की जो वैल्यू आ गई सिक्सटीन, है ना। क्या आ गई वैल्यू, एच टू की वैल्यू जो आई अपनी, एच टू की वैल्यू जो है अपनी सिक्सटीन आवर्स पर डे, ये हमारा आंसर आ गया, है ना। समझ समझ में आया क्वेश्चन? ये क्वेश्चन में मैं कुछ नहीं किया हूँ, ये क्वेश्चन में मैं कुछ नहीं किया हूँ, कुछ भी नहीं किया। क्या किया इसमें मैं सिंपली क्या काम किया, इस क्वेश्चन में मैं इस क्वेश्चन को पढ़ते गया और पढ़ने के बाद क्या किया, जो भी कुछ इसमें था सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला पुट किया, chain rule का फॉर्मूला यूज किया, क्वेश्चन को पढ़ा, समझा और chain rule के फॉर्मूले में ये सारी चीज़ें पुट किया मैं, है ना। तो कुछ नहीं, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, कोई बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन तो था नहीं। अब इसमें आपके लिए होमवर्क सेम रहेगा जो मैं आपको पहले बोला था। पहले तो आपको इसको यूनिटरी रूल के थ्रू सॉल्व करने की कोशिश करना है, उसके बाद फिर इसी को आपको क्या काम करना है, जो आपको मैं मतलब विदाउट फॉर्मूले के जो chain rule बताया था ना, मतलब उस टाइप से सॉल्व करने के लिए वैसे सॉल्व करना है। उसके साथ साथ फिर एक फिर कॉमन सेंस के थ्रू सॉल्व करना है। तो इस टाइप से आपको सॉल्व करके देखना है क्वेश्चन, है ना, क्योंकि जितनी पॉसिबिलिटी हो सकती है उतनी पॉसिबिलिटी में हम क्वेश्चन को सॉल्व करके देखेंगे, है ना। मैं यहाँ टाइम की शॉर्टेज शॉर्टेज की वजह से आपको नहीं करा पा रहा हूँ सॉल्व, लेकिन यदि आपसे नहीं बनेगा तो फिर आप टेलीग्राम में मैसेज कर दीजिए, अपन शाम को जो डाउट क्लियरिंग सेशन रखेंगे उस सेशन में अपन डिस्कस कर लेंगे, है ना। तो अब चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस क्वेश्चन का इतने डिस्कशन था, है ना, ये है क्वेश्चन नंबर फोर, है ना। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर को मैं थोड़ा सा रीड कर देता हूँ आपके लिए, है ना। Question number four, ten men working six hours per day can complete a work in eighteen days. How many hours per day must fifteen men works to complete the same work in twelve days, है ना। तो आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मिलते हैं पूरे one minute. Your time is start now, है ना। आपका टाइम स्टार्ट हो गया, बढ़िया बेहतरीन तरीके से। अब आप इस क्वेश्चन को क्या करिए, सॉल्व करिए, अटेम्प्ट करिए, है ना। टाइम साहब, टाइम साहब। अब देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, टेन मैन है, है ना, टेन मैन है working six hours per day, ten man working six hours per day, है ना, यही बोला है ना क्वेश्चन में, ten man working six hours per day, है ना, can complete work in eighteen days, जो कि एटीन डेज में वर्क को कंप्लीट कर रहे हैं ना। जो भी कुछ क्वेश्चन में दिया गया है, जो भी गिवन है वही कर रहा हूँ। How many hours per day must fifteen man, अब क्या सेकंड स्टेटमेंट क्या आएगी, फिफ्टीन मैन, ये हो गया। How many hours per day, तो यहाँ पर एच टू, इसको एच टू को क्या कर लेते हैं हम, how many hours per day, तो एच टू को हमको क्या काम करना है, फाइंड आउट करना है ना। समझ में आ रहा है ना आपको, एच टू को फाइंड आउट करना है ना। तो works to complete the same work in twelve days, twelve days. यहाँ पर क्या जो है, मतलब जो work is not given in this question, तो हम क्या काम कर लेते हैं इसको, और सेम वर्क है ना, डब्लू सेम वर्क मतलब कि W one equal to W two, क्योंकि वर्क जो है ये बोल रहा है कि सेम वर्क कर रहा है ना, है ना, complete the same work in 12 days, है ना। तो क्या काम कर रहे हैं, इसको हम मान लेते हैं एक्स, है ना, वर्क को मान लेते हैं हम एक्स। सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई बहुत बड़ा वो नहीं है, है ना। अब मैं इसको chain rule है ना, chain rule में डायरेक्ट, डायरेक्ट इसको chain rule में पुट कर रहा हूँ। अभी मैं chain rule लिख नहीं रहा हूँ, है ना, लिख नहीं रहा हूँ chain rule में। ऑलरेडी आपको याद ही होगा, देखो एम वन की वैल्यू कितनी है, 10 man into H one six hours per day into ये डी वन एटीन, है ना। और देखो ये और जो वर्क है एक्स, फिर क्या है ये 15 मैन है, इसकी वैल्यू क्या है एच टू, और ये 12 डेज और डब्ल्यू टू एक्स। ये मैं chain rule का जो फॉर्मूला है उस फॉर्मूला में पुट कर रहा हूँ, मैं chain rule का, है ना, chain rule का जो फॉर्मूला है, chain rule का जो फॉर्मूला है, chain rule का जो फॉर्मूला है उसी फॉर्मूले में पुट कर रहा हूँ मैं ये सारी चीज़, है ना। chain rule के फॉर्मूले में ही पुट हो रही है ये सारी चीज़ें, है ना, जो भी कुछ है। ये एक्स एक्स कैंसिल आउट हो गया, है ना, एक्स एक्स कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया 6। रुक जाओ थोड़ा सा, क्या है कि ये विजिबल नहीं है थोड़ा सा, है ना, अब ये थोड़ा सा अब विजिबल रहेगा। 6 टू जा ट्वेल्व, टू फाइव जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एटीन, है ना। अब देखो क्या क्या कुछ बचा हुआ है। मैं दूसरा कलर यूज करता हूँ यार, हाँ, ये थोड़ा सा जो विजिबल हो, है ना। तो एच टू, एच टू की वैल्यू कितनी निकल गई हमारी, ये 6 आवर्स पर डे, है ना। तो यही है हमारा क्या आंसर, ये हमारा आ गया आंसर। I hope guys कि इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला पुट करना है। मुझे नहीं लगता कि और इसमें कुछ आपको क्वेश्चन सॉल्व कराने की नीड है, क्योंकि कर क्या रहा हूँ मैं, ओनली क्वेश्चन को पढ़ रहा हूँ और उसमें फॉर्मूला पुट कर रहा हूँ, है ना। तो यही यही same same work same same work क्यों कर रहे हैं, है ना। ऑलरेडी तो ऐसा काम करते हैं, बढ़िया अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप बढ़िया सॉल्व करना है ना डीपीपी के थ्रू, है ना, तो ज़्यादा उसमें टाइम वेस्ट नहीं करते। तो मुझे ऐसा लगता है कि यार वो सेम सेम क्या क्वेश्चन कराऊँगा मैं आपको, ढेर सारे क्वेश्चन, सेम ही क्वेश्चन कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला में पुट कर रहे हैं, कैलकुलेट कर रहे हैं <laughs> जैसे कि कोई कैलकुलेटर हो, है ना, तो कुछ है नहीं, तो इसलिए है। Okay then I am going to close this session here, thank you, है ना।
ज़्यादा कुछ ऐसा करना नहीं है इस क्वेश्चन में, क्योंकि सेम ही सेम क्या करेंगे यार, chain rule का सिंपल सा फॉर्मूला वही यूज कर रहे हैं, क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, फॉर्मूला पुट कर रहे हैं, क्या है क्या। थोड़े से जो ट्रिकी क्वेश्चन है वो करेंगे हम थोड़ा सा। अब हम, अब हम, अब हमारा जो Time and Work है ना, Time and Work हो गया पूरा कंप्लीट, Time and Work हो गया हमारा कुछ पूरा कंप्लीट। अब इसके बाद हम Time and Work पे बेस्ड क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे ना। अब इसके बाद हमारे जो, हमारे जितने भी लेक्चर्स आएंगे Time and Work के एक दो लेक्चर, उसमें सिर्फ हम क्वेश्चन 20 से 25 अच्छे क्वालिटी वाले क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, है ना। Thank you, thank you for today, है ना, आज के लेक्चर के लिए। अ, चलो अब फिर I am going to close this session here, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं ना। Thank you.